हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel gk amit में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुछ रोमांचक तथ्यों के बारे में। तो हमारा सवाल यह है कि पैसेंजर ट्रेन में 24 से अधिक बोगियां क्यों नहीं होती है और वहीं मालगाड़ी में अंठावन बोगी होते हैं। दोस्तों, अगर आप इसके बारे में नहीं जानते हैं तो आइए जान लेते हैं, लेकिन इससे पहले आप hamare channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हम इसी प्रकार की रोमांचक तथ्यों के बारे में बताते हैं। तो हमारा सवाल ये था कि पैसेंजर ट्रेन में 24 से अधिक बोगियां क्यों नहीं होती है और वहीं मालगाड़ी में अंठावन बोगी होते हैं। दोस्तों, आपने भी रेलवे फाटक से गुजरने वाली ट्रेन की बोगियां गिनी होगी। आपके मन में भी यही ख्याल आया होगा कि पैसेंजर ट्रेन की अधिकतम 24 बोगियां ही होती है, जबकि मालगाड़ी की बोगी दोगुनी होती है। देश में रेलवे से प्रतिदिन 10 करोड़ से अधिक यात्री यात्रा करते हैं। ऐसी कई ट्रेन हैं जिनमें यात्रियों की संख्या ट्रेन की क्षमता से अधिक होता है। कई लोगों को वेटिंग टिकट पर सफ़र करना पड़ता है। ऐसे में सवाल उठता है कि जब ट्रेन का इंजन काफ़ी शक्तिशाली होता है तो बोगियों की संख्या 24 से अधिक क्यों नहीं किया जा सकता है। तो दोस्तों, इस कारण 24 से अधिक कोच नहीं लगाए जाते हैं। दरअसल ट्रेन के इंजन बहुत शक्तिशाली होते हैं, यह 24 से अधिक बोगियों का भार ला या ले जा सकते हैं। मालगाड़ी के मामले में हम देखते हैं प्रत्येक मालगाड़ी में 24 से अधिक डिब्बे होते हैं, लेकिन जब पैसेंजर कोचों की बात आती है तो आपने किसी भी ट्रेन में 24 से ज़्यादा कोच लगे नहीं देखे होंगे। भारतीय रेलवे का लगभग हर प्लेटफार्म की लंबाई इतनी ही है कि वे 24 कोच वाली ट्रेन को ही खड़ा कर सकते हैं। यदि ट्रेन के डिब्बों की संख्या 24 से बढ़ाकर अधिक कर दी जाएगी तो ट्रेन के कुछ डिब्बे प्लेटफार्म के बाहर चले जाएंगे। इस कारण से यात्री ट्रेनों में 24 से ज़्यादा कोच नहीं लगाई जाती है। प्लेटफार्म की लंबाई को क्यों नहीं बढ़ाई जा सकती है? वैसे तो ज़रूरत पड़ने पर प्लेटफार्म की लंबाई बढ़ाई जा सकती है, लेकिन लूप लाइन मेन लाइन के कॉन्सेप्ट के कारण इसे ज़्यादा बड़ा नहीं किया जाता। मान लीजिए किसी ट्रेन में 24 की जगह 32 कोच लगा दिए जाए और वो 32 कोच, कोच वाली ट्रेन में मेन लाइन से गुजर रही है और पीछे से उसे किसी प्रीमियम ट्रेन से ओवरटेक करवाना है तो उस ट्रेन को किसी स्टेशन के लूप लाइन पर लेना पड़ेगा ताकि मेन लाइन क्लियर हो जाए और पीछे से आ रहे प्रीमियम गाड़ी को पास दिया जा सके। लेकिन लूप लाइन की लंबाई इतनी नहीं होती कि वो 30 से अधिक डिब्बों वाली गाड़ी को संभाल सके। क्या लंबाई को बढ़ाया जा सकता है? ऐसे में गाड़ी का कुछ भाग मेन लाइन पर ही रह जाएगा। ऐसे स्थिति में प्रीमियम ट्रेन को पास नहीं दिया जाएगा। यदि पास दिया गया तो एक्सीडेंट हो जाएगा। मान लीजिए कि डिब्बों की संख्या बढ़ा दी जाएगी तो लाइनों की लंबाई को और बढ़ाना पड़ेगा। प्लेटफार्म और ग्रुप लाइन को बढ़ाना काफ़ी खर्चीला है। साथ ही एक स-, एक सभी प्लेटफार्म की लंबाई को बढ़ाना आसान नहीं है। इस काम को करने के लिए रेलों को वर्षों लग जाएंगे।
इतने समय तक रेलवे को रोककर किसी भी कीमत पर प्लेटफार्म की लंबाई को नहीं बढ़ाया जा सकता है। दोस्तों, ऊपर दी गई जानकारी सामान्य ज्ञान के लिए है। दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आप अच्छे से समझ गए होंगे। हमारी वीडियो आप लोगों को कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।